नमस्कार, 4sidestv में मैं शालीमार जायसवाल आपका स्वागत करती हूं। 14 फरवरी भारत इतिहास में black day साबित हुआ। ये दिन जम्मू कश्मीर में हुई दुखद घटना को याद दिलाता है। 14 फरवरी ही वो दिन था जब जम्मू कश्मीर श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर CRPF के काफिले पर आत्मघाती हमला हुआ था, जिसमें 40 भारतीय सैनिक शहीद हो गए थे। इस दिन को तब से ही black day के रूप में मनाया जाता है। 4sidestv की ओर से सभी जवान शहीदों को हार्दिक श्रद्धांजलि व शत शत नमन। 14 फरवरी 2024, 5 साल हो गए जब पाकिस्तानी आतंकियों ने पुलवामा जिले में CRPF के काफिले पर आत्मघाती हमला किया। 40 जवान शहीद हो गए। हमले की जिम्मेदारी पाकिस्तानी आतंकी संगठन Jaish-e-Mohammed ने ली। बस इतना काफी था यह जानने के लिए कि इन कायर आतंकियों का ठिकाना कहां है। सिर्फ मात्र सिर्फ 12 दिन बीते होंगे। 26 जनवरी 2019 की रात करीब 3 बजे भारतीय वायुसेना के 12 Mirage-2000 fighter jets ने सीमा पार की। Pakistan की सीमा में घुसे, Balakot में मौजूद Jaish-e-Mohammed के ठिकानों पर बम बरसाए, पूरी तरह से नष्ट कर दिया। इसके बाद यह कार्रवाई Balakot Airstrike के नाम से प्रसिद्ध हो गई। पुलवामा हमले की असली कहानी, 12 दिन में Pakistan पर जवाबी कार्रवाई, हवाई हमला, आसमानी निगरानी एक साथ। 26 फरवरी की रात मिराज ने बरसाई मौत। हमले में 1000 किलोग्राम वजन के बम गिराए गए थे, यानी मकसद साफ था, आतंकियों और उनके ठिकानों को तत्काल राख में बदल दो। Balakot Airstrike में करीब 300 आतंकियों के मारे जाने की खबर आई थी। Pakistan को हमेशा की तरह भारत के इस खतरनाक एक्शन की खबर ही नहीं लगी। शहीदों का बदला ले लिया गया था। 14 फरवरी 2019 को आतंकियों ने देश के सुरक्षा कर्मियों पर कायराना हमला किया था। इस हमले में 40 CRPF जवान शहीद हो गए, कई अन्य गंभीर रूप से जख्मी थे। Jaish-e-Mohammed के एक आतंकी ने विस्फोटक से लदे वाहन को CRPF जवानों की बस से टक्कर मार दी थी। इस टक्कर के बाद एक जोरदार धमाका हुआ। बस से जा रहे जवानों के शरीर शत विक्षत होकर जमीन पर बिखर गए थे। भारत ने पुलवामा हमला का बदला लेने के लिए Pakistan के Balakot स्थित जैश के आतंकी कैंप पर सिर्फ 12 दिनों में हमला किया। 14 फरवरी को पुलवामा हमले के बाद एक दिन बाद सुरक्षा मामलों पर कैबिनेट कमेटी की बैठक हुई। इसमें पीएम नरेंद्र मोदी को Pakistan से बदला लेने के विकल्प बताए गए। उरी हमले के बाद सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी। इस बार जवाबी कार्रवाई का तरीका अलग सोचा गया था। सर्जिकल स्ट्राइक के समय Pakistan ने सरफेस टू एयर मिसाइलें तैनात कर दी थी। इस बार उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि भारत हवाई हमला करेगा। पीएम मोदी ने एयर स्ट्राइक की जिम्मेदारी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए अजीत डोभाल को जिम्मेदारी दी। डोभाल और उस समय के वायुसेना प्रमुख बीएस धनोआ ने हमले का प्लान तैयार किया। Balakot में जैश के आतंकियों को सबक सिखाना था। जब जगह तय हुई तब सभी गुप्तचर एजेंसियों ने इनपुट निकालना शुरू किया। भले ही इस हमले में वायुसेना का अहम रोल था, लेकिन थल सेना को भी अलर्ट रखा गया। खासकर बॉर्डर पर एयर स्ट्राइक से दो दिन पहले तय हुआ कि Mirage-2000 fighter jet के साथ नेत्रा AWACS भी तैनात किया जाएगा। इन्हें ग्वालियर में तैनात किया गया। साथ ही आगरा बेस को अलर्ट रखा गया था। 25 फरवरी की शाम ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे लोगों के फोन बंद कर दिए गए। पीएम मोदी, एनएसए अजीत डोभाल और बीएस धनोआ लगातार मिशन से संबंधित हर जानकारी की अप टू डेट ले रहे थे। 26 फरवरी 2019 की देर रात Mirage-2000 ने ग्वालियर से उड़ान भरी तो आगरा बरेली के एयर बेस भी अलर्ट हो गए। इस दौरान पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम पर निगाह रखने को कहा गया था। 12 मिराज लड़ाकू विमान रात 3 बजे पाक सीमा में दाखिल होकर Balakot में बम बरसाने शुरू कर दिए। इस दौरान Pakistan के F-16 fighter jet active हुए, लेकिन देर हो चुकी थी। तब तक भारतीय वायुसेना अपना काम कर चुकी थी। Balakot में मौजूद Jaish-e-Mohammed के ठिकाने तबाह हो चुके थे। भारत सरकार ने कहा है कि इस हमले में जैश के सैकड़ों आतंकी मारे गए थे। Pakistan ने घटना के बाद अपने पूरे एयर स्पेस को नो फ्लाई जोन घोषित कर दिया था। कई महीनों तक घटनास्थल पर किसी को नहीं जाने दिया। खास खबरों के लिए जुड़े रहे हमसे, देखते रहे 4sidestv।